तो नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट भेक्ट के मारो या फिर मॉंबत्ती मुझे नहीं पता बस प्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा हूं मुझे पैसों के पीछे भागना है बाइ तो थैंक्यू सब्सक्राइब काई मेरी वीडियो का पार्ट बने के लिए I hope कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज पसंद आया है तो लाइक किये विना मच जाएगा और चैनल पे नहीं है तो यहां पर बैल आइकन है यहां पर प्लीज मेरी पूटो तक ली होगी सब्सक्राइब करें और अगर मेरा वीडियो आपका मेरा ब्लॉग आपको अच्छा लगता है तो प्लीज उसे शेयर करें जाल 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 शेयर करें और प्लीज आप लोगी सपोर्ट के विना आया है कुछ भी नहीं हूँ तो प्लीज आप सपोर्ट करेंगे तरहीं आगे प्लीज आप मुझे पिछे दिखाधा रहे हैर तो इसा घुübermeeशन करते रही है उसे ही नहीं पॉप कि दिखागा की आईचे फंड़कनी कन्वा सります इसे ही आप मुझे इंक्रेस करें थाकि मैं और त्षिचा कांग्रा मैं और वीडियो róhलै यहीं अपनकी काँड़ाウ में तब तक के लिए बाबाए टेक केर जैशिवा तो आप बिल्कुल एक अचमवित रह गए हो गए कि मैंने आप यह वीडियो स्टार्टी नहीं पहले ही एंड कर दिया इस प्रकार की बचकाना बात हैं कि किसी के गले नहीं उतरती लोग मजाक उडाते तो अगर इसके पीछ हाँ किसी कि अटर आप रहे तो किसी के बड़ा पाने में उतके पमेशी जारती उड स्कटतिements केचैना प्रकार कि किक नहीं तो ell तो क अ हम सक्रक्राइध की और थीक। एक बार फिर से एक नया ब्लोग लेके एक नया ब्लोग लेके और I hope कि आपको मेरी पिछली विडियो पसंद आई होगी तो इस बीडियोको भी उतना ही लायक देना जितना आपने मेरी पिछली बीडियोको लायक दिया है तो आज दिन है सैटरीध और तारीक है किती तारीक आज और आज है 14 और आज एक स्पेशल ट्रैक के लिए एक बार फिर से जहां मेरी टीम निकल चुकी है आज की ब्लोग में बहुत सारी लोग जो है और इन से भी लिए यह है सौनु कुमार लेकिन फर्स्टाइम ट्रैक जो है मेरे साथ कर रहा है तो यह रिसेंटली ही मेरी टीम सैपर 13 में जुड़ा है और परसन है जो बिल्कुल टंडे रूंडे लेके ऐसा लग रहा है कि बैस्नमादा की जड़ाई पे चड़े हैं तो इन सबसे लेजी परसन है अभी इस पूरे ट्रैक में और भाही कुछ मोलने जाएंगे बोलो यार आपके दोस्स बोलते हैं कि ब्रिजेश को ब्लॉग में लेके आगे तो इग्नोर करें इन सबको ये यूनो पिछले ब्लॉग की तरह बहुत तारी लोग जो है यहां पर सबसे सबसे ज़्यादा जो है यह बन के पैड़ जो है कि यह पाई जाते हैं इसे बन कहते हैं पाकी हिंधी और इंग्लिश में jarna Ю biodi तो फो Happy ऑजर आजीस इन लगा है था तो आज भी वह कंग है तो हम बच्पन में क्या किया करते दो कि जो यह आपको दिख रहा है यहां पर जो एक डार्क जैसा मार्क है जो मेरे पीज़ के पास यहां इसको काट के और जो इसकी ये टेप है यह जो सामने दिख रही है आपको टेप कांटे होते हैं वो इसमें फशागे और फिर इसको घुमाते थे और इसका लट्टू बनाते थे काफी टाइम बाद यह चीज़ देखने को मिली तो सुचा क्यों ना आप लोगों को भी एक्सपीरियंस शेयर करकिया जाए एक दिन का सपना है कि उस बाले पहाड पर जाओंगा यह जो सामने दिखाए दे रहा है इसे कहते हैं राइजिं स्टार हिल तो यह एक सपना है और ए तो गाइज तो मेरे प्रिये स्याथियों ऐसा लग रहा है कि काफी टाइम से हम जो है वो इस घरे जंगल में सत्पुला के घरे जंगलों में घूमे जा रहे हैं नीला आस्मान नहीं दिखाए दे रहा है पचास रुपे दे और पचास रुपे कार्टो परे बावासीर एक आम समस्या है देखा आपने ला परवाई के नित्री का इससे मेरा क्या फाइदा हुआ फिर पचास रुपे ओवरेक्टिंग के कटे तो तो कुछ आपको तटाना ट्रैक के बारे में कुछ बताना चाहूं यह धरमशाला से पांच किलोमेटर के दूरी पर गाउं पड़ता है खनियारा तो यह खनियारा से 5 यह छे किलोमेटर का ट्रैक होगा और 5-6 किलोमेटर मींस बोले तो आपको तीन या चार घंटे जो है वो इस ट्रैक को करने के लिए लिए लगेंगे तो आपको बता दूं पुराने टाइम में जैसे हमारे पापा या मैंने अपने चाचा जीव गयारा से सबसे सुना है कि कुछ लेट की माइंस भी यहां पर तो आज की टेट पे जो की बंद हो चुकी है तो गाइस बाकी की स्टोरी बाद में अब थोड़ा सा हम जो रास्ता जो है वह हम भटक तो थोड़ा रास्ता भूच आजए तो असुविदा के लिए खेद है ट्रैक में चठाना ट्रैक जाती बार आपको कुछ कुछ चीजों का जो बहुत ध्यान रखना चाहिए जैसा कि आपको अपने साथ आपके ट्रैकिंग सूज बहुत अच्छे होने चाहिए चाहे आप प्रिम विंटर में जड़कर रहे हैं या आप समर में या फिर मॉन्सून में जब भी जा रहे हैं तो तो यह विंटर का मैं आपको एक्स्पीरियंस बता रहा हूं छूज अच्छे होने चाहिए ट्रैक के लिए फिर आपने वाम क्लोथ कैरी करके लेके जाने चाहिए और से जैकेट्स यह सब चीज़ जो है एक्स्टा कैरी करके चलनी चाहिए था कि कहीं आपको अगी से कुछ ऐसी कोई प्रॉलम में आप पढ़े जाते हैं तो आप जो है वह से रिकाबर हो सके पाचीस अपने साथ जरूर कैरी करके चलना क्योंकि कहीं पर अगर ठंट देयारा था इस लिए फिल्य जाई में तो करते गोंते हैं कि फूल और अगर जिस की सी बातका मुझे दड़़ी दुख है जिस सी सीत्यहें ज outright अगर मैं उसी को बार-बार सोचता रहूंगा मेरे माइंड में जो है वो वही चीजे चलती रहेंगी तो मैं शाइद कभी सफलता जो है ना वो कभी नहीं पापा हुआ विस्वजीत कहाता है कि मुझे सपने में क्याता है चुडल ले आती है इसको और बता निसकता कैसे आती है तो यह समझगे हैं कि आप और यह बाई क्या रहा है कि क्या वह किन को सपने नहीं आते है मैं जब आंगे वान कर तों 10 मिनिट में नीम बढ़ जाती है पदा नहीं लगता सुवा था यह है किसी चीज की टटी है और यह बिल्कुल अभी रिसेंट अर्ली मॉर्निंग की है और इसमें हडियां है यह यह टटी किसने की है किसी पता नहीं किस चीज की पॉटी है यह आपर एक और खोज की है बिसब जीत ने क्या है बिल्कुल यह वाली जो बरफ है रहा यह बिल्कुल एक तम ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल रूइं की तरह है देखिए कंज तो आपको चक कराता हूं कि एक विल्कुल की तरह है और अब यह शौट जाएगा की लेए क्या शोड है ब्रो शोड है यहां पर जो बखरी की विंग रही है एक आप सुनाता हूं में आपको पहाडी में कहावत है पहाडी में क्या है इस हमारी जो गदी बहाज में कहावत है कि होचे मुलो गोच्छा तेने दोड़ जचके चटो जो इनको अवी न होचे लोगों को थोड़ थोड़ बर्वगिडे है तना न है की मतलब होच्हे मिन्सकी जपल मुल्ड राइख 펫 एब दी बॉद दी जलो आप एब greater आपको दिखाने के लिए कि ये जो है ये ब्रास का पेड़ है जो कि बहुत काम आता है इसके रेड रेड फूल होते है चटनी बनती है और जूस बनता है ब्रास के फूलों का तो ये पेड़ है ये जितने भी आपको पेड़ दिखाई दे रहे हैं सब ये ब्रास के पेड़ है पता नहीं कितनी दूर है मतलब पहुंचते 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 पता नहीं कहां पहुंचे हैं रास्ता भूले वह सारी चीजें करके लेकिन मुझे लगता है कि अभी और उपर चड़ना पड़ेगा एक दिन यहांने का सपना देखा था और फाइनली जो है मैं अपने फुट्प्रिंट्स इस ठठारना ट्रैक पे जो है वो चोड़ता हुआ जो की रात को ताजा बर्फ बारी हुई थी तो अबस्दिसाइड कि मुझे जाना है तो फाइनली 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 काफी सालों के सपने के बाद और कितने घंटों का सफर करने के वाद जो मैं आप पहुंचा हूँ च्ठा राइच में प्लीज चैक करिए यह वो छड़ाउना ट्रैक जिसम लोगों के ब्लॉग में देखा करते थे यह वो छड़ाना ट्रैक जिसको हम जो Google साइट्स है Google में पढ़ा करते थे आज उस ट्रैक पर मैं फाइनली पहुंच चुका हूँ रास्ता भूले बहुत कुछ हमने यहां पर पीछे टफ डिसीजन लिए अभी जो हमने आपको ब्लॉग में नहीं दिखाए क्योंकि अगर आपको हम ब्लॉग में दिखा देते है है तो वो चीजे फिर घर वाले भी डापते हैं उन चीजों को लेकिन बहुत सारे टफ डिसीजन लिए एक टाइम ऐसा था कि सोचा की नहीं अब इनफ अब इससे आगे जो हम नहीं जाएंगे अब फाइनली जो बापस मूव होता है मूव अन करते हैं घर की तरफ लेकिन फ अब बहुत ही खतरनाक और कैसा सबसे पहले मुझे यह पताओ कि यहां का दृष्ष्य कैसा है कैसा यहां का विउ कैसा है यह सामने आपकी धोलादार रेंज सामने चक करिए और वह सामने जो है वह त्रिवंड ट्रैक दिखाई दे रहा है जो कि अब इमने लास्ट किया था आपको इतना प्राउड मानता हूं और बगवान का शुकरिया दगता हूं कि मैं इमाचल जैसी जगह पे बैदा हुआ क्योंकि यहां की जो वालिया और यहां के जो नेचर जो है और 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 कहीं है तो यहां पर ना आपको कभी बोरियत मैसिस को भी आप ऐसे कुछ अ मतलब है कि प्रकृति के साथ जुड़े हुए हुआ हम माल मतलब बाप को मासिगा चल अशली जैसे कि मिसुदी ने कहा कि I'm very thankful to goat कि मैं यहां इस हिमाचल पदेश में जो देभूमी है वहां पे मैंने जनम लेने के बार जो है इतनी अच्छी मतलब की एक मेरी जो कांगना वैली है तो कांगना वैली चारों तरफना पहाडों से घरी है और बीच में आ andy ना सब के बास पुरा परबंध होना चाहिए तो बहुत कुस नसीव हैं जो यहां पे रहते हैं आस दिन तक आप जितने भी आपने मेरे ब्लॉक्स देखे हैं उन सब में से बेस्ट देखने की आपकी बारी है तो प्लीज ये व्यू चेक करें आप मतलब मेरी लाइफ का सब से पहाड पे जाओंगा ठठाना ट्रैक पे जाओंगा और ये चीज में कैप्चर करोंगा तो प्लीज चेक इस आउट गाइज तो गाइज ये वाला शॉर्ट जो हैना आप लोग ये चेक करिए तो कुछ आपको एक चीज दिखाने आये हैं कुछ किसी की यहाँ पे डैट बोडी पड़ी है I don't know वो क्या चीज है तो गाइज ये है गाइज जो की मुझे लगता है काफी टाइम मुझे ऐसे उट की तरफ ही लो रहा कुछ लेकिन नहीं एक गाय है जो की काफी सेंस्टिव मतलब वो है ये चित्र है पता नहीं बिचारी कैस किस गॉमाता किस इसमें जिनकी डथ हुई थी तो चलो बग्वा किस गॉमाता किस गॉमाता किस गॉमाता है तो जितना ही ये सुंदर दिर्शे है अगर यहां पर कोई नाइट स्टे भी करना चाहता है तो वो नाइट स्टे करने के लिए बहुत सारी हट्स हैं तो उन में से एक हट ये भी है जो कि मैं आपको अभी खोल के दिखाता हूं अंदर खुलेगा अंदर की बाहर की दर खु हैं जो कि अभी मतलब ऐसा है कि उपर से पानी गिर रहा है इन में लेकिन आपको सर्वाइव करने के लिए बहुत अच्छे रात प्यारा काटने के लिए आप अच्छे यहां पर टाइम स्पेंड कर सकते हैं तो ये कुछ यहां की एक हट है बाकी हट्स भी हैं लेकिन वो ज सलते हैं घर की तरफ क्योंकि टाइम भी हो रहा है टाइम हो चुका है सवा तो और पहुंच से पहुंच से भी हमें जैसे कि आपको पता हमार साथ कुछ कछुए चले हैं तो अप्रोक्सिमेटली जादा नहीं तो हमें पहुंचने में तो घंटे तो फिर भी जाएंगे तो अब हम बस निकल रहे हैं और निकल के सीधा पहुंचेंगे जहांसे हमने स्टार्ट किया था वाए भाए ठठार्णा सी यू सून बहुत जल्दी आएंगे नाइट स्टे के लिए यहां पर तो गाइज यह वीडियो जो है गोविंद चनोता तक पहुंच आनी चाहिए कि कौन है यह बंदा जिसने यहां पर यह ठठार्णा ट्रैक को जाती बर्द जो है वो अपना एक अपना नाम जो है वो य बहुत अच्छा तो अभी उतरते उतरते अभी हम थोड़ा ठाके थे तो शेर सुनना है तो खाद दाद कुझली जरूर दीजीगा शायद आसान था तुम्हारे लिए यह जख्म देना वाँ शायद आसान था तुम्हारे लिए जख्म देना उनी जख्मों को आज मैं सीए जा रहा हूं वाह अब जख्मवी बर्दास्ट से बार है मेरे भाबा भा मरने तलक अपने रास्ते बनाए जा रहा है हाँ हाँ नग्या अब यह में अब तो आए आए है